भारतीय जनता पार्टी की दस साल सरकार रही केंद्र में और जनता के साथ किए गए एक भी वादों को इन्होंने पूरा नहीं किया। सबके साथ सम्मान और न्याय किया है, न्याय के साथ विकास किया है सरकार ने। बिहार की 40 की 40 सीट इंडिया गठबंधन के हाथों में होगी। बीजेपी हाथ मलते रह जाएंगे, खाता भी नहीं खुलने वाला है।
नमस्कार, मेरा नाम सदन जी है और आप देख रहे हैं ek news24 और हमारे साथ बातचीत करने के लिए जदयू के प्रदेश प्रवक्ता हेमराज राम है। कल गृह राज्य मंत्री मंत्री नित्यानंद राय ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी बिहार में 40 में से 40 सीट जीतेंगे और उसके बाद जदयू का खाता भी नहीं खुलेगा।
देखिए, इस बयान को सुन करके बड़ा हंसी आती है हमें। यह हास्यास्पद बयान है। भारतीय जनता पार्टी की दस साल सरकार रही केंद्र में, दो टर्म रहे सरकार में और जनता के साथ किए गए एक भी वादों को इन्होंने पूरा नहीं किया। तो किस मुंह से कहते हैं कि हम बिहार की जनता का वोट ले लेंगे? अरे दरअसल जनता तो इन्हें नकार चुकी है और जनता द्वारा नकारे गए लोग हैं। और बात रही बिहार की, तो 2015 में विधानसभा के चुनाव में ट्रेलर देख चुका है लोगों ने कि जब उस समय महागठबंधन में, यानी आरजेडी और जेडीयू की गठबंधन ने जो भाजपा को औकात में लाने का काम किया था, आज 2024 के लोकसभा चुनाव में जेडीयू सहित कई दलों का गठबंधन है और ये मजबूत गठबंधन है, महागठबंधन ऐसा मजबूत गठबंधन है जो आज महागठबंधन की मुहिम इंडिया गठबंधन के रूप में दिख रहा है देश में, मजबूत ताकत के रूप में। और आज इसमें आधा दर्जन दल का ये गठबंधन है, बिहार में मजबूत गठबंधन है। और सरकार ने जो काम किया है, चाहे वो रोजगार का मामला हो या अमन चैन शांति का मामला हो या सभी वर्गों को उचित सम्मान देने का मामला हो, सबके साथ सम्मान और न्याय किया है, न्याय के साथ विकास किया है सरकार ने। और इसके बल पे हम मजबूती के साथ कह सकते हैं कि जिस तरह से जनता का रुझान, जनता की आशा और विश्वास nitish kumar जी के साथ जुड़ा हुआ है, महागठबंधन इंडिया गठबंधन के साथ जुड़ा हुआ है, और बीजेपी के पास, बीजेपी के साथ जो बड़ी नाराजगी दिख रही है इन लोगों की, बिहार की 40 की 40 सीट इंडिया गठबंधन के हाथों में होगी। बीजेपी हाथ मलते रह जाएंगे, खाता भी नहीं खुलने वाला है।
कल केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय और उपेंद्र कुशवाहा के बीच बंद कमरे में आधे घंटे की मुलाकात हुई, सियासी बातचीत हुई। उपेंद्र कुशवाहा पत्रकार से बात करते हुए कहा कि जदयू के कई सांसद और मंत्री उनके संपर्क में हैं।
अरे सबसे पहले तो ये बात मैं पहले भी कहा कि बड़ा हास्यास्पद लगता है। ये उपेंद्र कुशवाहा जी और गिरिराज सिंह जिनकी अपनी अलग से कोई राजनीतिक स्टेटस नहीं है। स्टेटस स्टेटस होता तो इनके बल पे इनके विधायक भी जीतते, एमपी भी जीतते। और गिरिराज बाबू जब चुनाव में खड़े थे तो nitish kumar जी से आशीर्वाद लेकर ही गए, तब जाके लोकसभा का मुंह देखे। आज इतनी लंबी चौड़ी बातें नहीं करते, अपनी औकात पर सीट जीते तब वो बात करे तो ज़्यादा अच्छा लगता है। हमें तो ये बात हास्यास्पद लगता है कि jdu के एमपी और सांसद इनके संपर्क में है। अरे आप अपनी चिंता कीजिए घर की। भाजपा के अंदर जो अंतरकलह है, सिर फुटौल है, आप अपने दल को बचा लीजिए, अपने नेताओं को बांध लीजिए एक साथ, आने दीजिए लोकसभा चुनाव नजदीक आते आते आपको सब दिखाई पड़ जाएगा कितने भाजपा के नेता दल छोड़ के बड़ी संख्या में बाहर जाने वाले हैं।
आप सुन रहे थे जदयू के प्रदेश प्रवक्ता हेमराज राम को। आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। सत्ता के हुक्मरानों के हिस्सों से कुछ सवाल जवाब हुए, बाकी सिलसिला चलता रहेगा। अब आपकी बारी, आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और देखते रहिए ek news24। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदनजी पटना।